सैनी महला पिंजोर में मुख्य गली का निर्मान कारे चल रहा है दिमी घती से काम कभी शुरू तो कभी हो जाता है बंद लोगों में भारी रोश है सैनी महला पिंजोर में पिछले चे मिनों से गली का निर्मान कारे रुका पड़ा है जिसे कभी गली का काम शुरू हो जाता है तो बीच में बंद भी हो जाता है या कोई ना कोई अड़्चने बीच में आ जाती है जिस कारण एक गली जिसे आदा किलोमेटर भी नहीं कहा जा सकता इस गली को कम्पलीट करने में नगर परिशद में भागने 6 मिनों को समय लगा दिया है लोगों में भारी रोश है कि ऐसी गली के बीच में रहना सांस लेना काफी मुश्किल हो रखा है राश्टरवादी जन लोग पार्टी के राश्टरे सची बल्वान ठाकुरने भी गली का निरिक्षन किया था और यहां के हलाद देकर लोग भी हैरान हुए थे नालियां और नाले रुके पड़े हैं गलियों के बीच में पानी चल रहा है लोग पैदल चल नहीं सकते हैं यहां पर पहले कालका हलके की पूरे विधायक लतिका शर्मा ने भाजपा नेता क्रिशन लालामबा के साथ अन्या भाजपा वरकरों के साथ दोरा कर विभाग को कारा जल्द शुरू करवाने की मांग पर जोर दिया था वहीं कालका हलके से कांगरोसी विधायक परदीप चोधरी ने भी वरकरों के साथ सैनी मोहला के लोगों से बात कर जिला परशासन और हर्याना सरकार से काम को शुरू करवाने की मांग की थी लेकिन काफी अर्साबाद स्यानी मोहला की मेन गली का कारा है शुरू तो हुआ लेकिन काम काफी धीमिकती से चल रहा है लोगों में जिला परशासन और हरेना सरकार के खिलाब भारी नराजगी है गौर तलबे की जन सोस्ते भाग पिंजोर ने भूमिगत सीवरेज पैप लैन बिचाई थी जिसके बाद गलियां उखडी भी वैसे ही छोड़ दी गई थी जिस करण काम शुरू होने में करीब 6 मेनों का समय लग गया अब काम शुरू है देखते हैं कि गली निर्मान का कारेक कितने दूनों में खतम होगा तो आपकी क्या मांग है बस यह सड़का साफ होने चाहिए गलिया नालिया सारी साफ उनके ही कोई देखता ही नहीं आकर के यहां तो पैनी महले में मैं रोब से निकल रहा था तो मैंने सामने गुपता टेंट के सामने देखा कि इतना गंदगी थी इस रोड के उपर मैंने तो मेरा जब से मेरा जनम हुआ मैंने पहली वार इतनी गंदगी यहां देखी है 40 साल के अंदर मैं पहली वार ऐसा देख रहा हूंगे यहां हमें दूसरों के बाहर दरवाजों पे चड़ चड़के गड़ी क्रोस करनी पड़ रही है तो अब यह चक्कर क्या है यह सारी जनता सारी परशान और रखी है इसमें क्योंकर पहले तो भाना होता था जी सरकार हमारी है मले किसी और का है चलो अब तो सेंटर में भी सरकार इनकी है नीचे भी सरकार इनकी है और कितने वीज़े बीगे नेता इस सड़क में आ ले अभी तक आते हैं फोटो के चले जाते हैं काम लगा नहीं है अभी तक जनता इतनी परशान है पर डेंगू की बुमारी फैल की तो इसका जुम्मेदार कौन है ये हम सरकार से पूछना जाते हैं अगर कोई बुमारी फैल कि इतनी गंदगी में और किसी का बच्चा उपर पीचे हो जाता है तो उसकी जुम्हारी कौन लेगा